Welcome to OnlyIAS. क्या कुछ ऐसा है क्या जिससे आपको नुकसान हो रहा है? आपको लगता तो है कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको लॉस पहुंचा रही हैं, लेकिन पता नहीं चल रहा है कि वो है क्या। क्या कुछ ऐसा है जो आपके फ्यूचर को बर्बाद कर रहा है, लेकिन पता नहीं चल पा रहा है कि एग्जैक्टली वो क्या है? तो आइए आज इसी बारे में बात करते हैं कि आखिर वो ऐसी कौन सी पांच बातें हैं जो आपके फ्यूचर को रियून कर रही हैं, बर्बाद कर रही हैं। पहली बात, गोइंग ऑन एक्सट्रीमिटीज। या तो पढ़ते हैं तो पढ़ते ही हैं, ऐसा पढ़ते हैं कि बुखार आ जाए, और जब नहीं पढ़ते तो फिर दिनों दिन आराम फरामोशी होती है। एक्सट्रीमिटीज हमें परेशान करती हैं और एक्सट्रीमिटीज से आप खुद को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। लॉर्ड बुद्धा याद आ गए क्या? मध्यम मार्ग, बिल्कुल। It's all about time management. ज्यादातर एस्पिरेंट्स ऐसा करते हैं कि जब वो काम कर रहे होते हैं तो उसमें इतना ज्यादा एक्सट्रीम में जाते हैं कि वो बहुत लंबे समय तक सस्टेनेबल हो ही नहीं पाता। और अक्सर ऐसा हमारी पढ़ाई के साथ होता है। कई बार तो हम 10 घंटे, 12 घंटे, 14 घंटे तक पढ़ ले जाते हैं जब हमें ऐसा लगता है कि टारगेट बहुत सारे हैं और हमें बहुत सारा पढ़ के उसे कंप्लीट करना है। लेकिन वहीं कुछ ऐसे केसेस आते हैं जब हम बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं, दिन, हफ्तों और महीनों तक ढंग की पढ़ाई होती ही नहीं है। तो आपको एक्सट्रीमिटीज से बचना है और एक्सट्रीमिटीज से बचने के लिए आपको चीज़ों को बैलेंस आउट करना होगा, और बैलेंस आउट करते वक्त आपके जो सबसे काम की चीज़ होगी that will be your time management. दूसरी बात, खुद पे भरोसा ना करना। ज्यादातर एस्पिरेंट्स के साथ ऐसा होता है कि वो अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं। वो किसी भी वजह से हो सकता है, आपका बैकग्राउंड बहुत अच्छा ना रहा हो, वो एकेडमिक हो सकता है, इकोनॉमिकल हो सकता है या फिर सोशल हो सकता है, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि आप यूपीएससी क्लियर करने के लायक हैं ही नहीं। सिमिलरली एक और प्रॉब्लम तब आ जाती है जब आपने इस प्रिपरेशन में अपने एक या दो साल बिता लिए होते हैं और उसके बाद आप गिव अप कर देते हैं। आपको ऐसा लगता है कि अब आपसे तैयारी नहीं हो पाएगी, जबकि आपने इतना कुछ पढ़ लिया होता है कि अब थोड़ा सा और एफर्ट लगा के एग्जाम क्लियर हो सकता था। आपने तैयारी को छोड़ दिया। बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं मेरे पास जो ये कहते हैं कि सर मैंने तीन अटेम्प्ट दे लिए, मेरा हो नहीं रहा है और अब मुझे एक नई शुरुआत करनी है। क्या ये रिलेशनशिप है कि आपको एक नई शुरुआत करनी है? बिल्कुल नहीं। आपने तीन सालों में, दो सालों में बहुत कुछ पढ़ा है और वो आपका एजुकेशनल कैपिटल है, वो आपका स्टडी कैपिटल है, उसे यूटिलाइज करना है। उसे ऐसे छोड़ कैसे दें नई शुरुआत के नाम पर, या फिर तैयारी को ही गिव अप क्यों कर दें जबकि आपने एक दो साल जम के मेहनत की है। अब तो वो समय आ गया है कि आपने जो पेड़ बोया था वो बड़ा हो गया है, अब तो उसमें से फल लेने की बारी है और अब आप वो पेड़ छोड़ के जाने वाले हैं। तो एक या दो साल के बाद आप अपनी तैयारी में गिव अप नहीं करेंगे, या दो तीन साल पढ़ने के बाद आप फ्रेश स्टार्ट के नाम पर सब कुछ पीछे छोड़कर एक बार फिर से किताबों में अपने दिमाग को खपाएंगे नहीं, बल्कि जो कैपिटल आपने अभी तक तैयार किया है उसका इस्तेमाल करेंगे। तो खुद पे भरोसा रखेंगे, कॉन्फिडेंट रहेंगे। इसके पहले क्या था इस बात से फर्क नहीं पड़ता, अब आगे क्या होने वाला है दैट मैटर्स मोर। तीसरी बात, टाइम को यूटिलाइज ना करना। ध्यान दीजिएगा, मैं टाइम मैनेजमेंट की बात नहीं कर रहा और ना ही मैं टाइम टेबल की बात कर रहा हूं। टाइम टेबल और टाइम मैनेजमेंट के बारे में तो बातें होती रहती हैं, मैं उस टाइम की बात कर रहा हूं जो आपके टाइम टेबल के बाहर है, जो आपके टाइम मैनेजमेंट के डोमेन के बाहर है। क्या उस टाइम को आप सही से यूटिलाइज कर रहे हैं? कई बार ऐसा नहीं हो पाता। जो टाइम आपके पास आपके टाइम मैनेजमेंट या टाइम टेबल के बाहर है, उस टाइम का हो क्या रहा है? उस टाइम को आप बहुत बेहतर तरीके से यूज कर सकते हैं। उस टाइम में आप अपनी फैमिली के लोगों से बात कर सकते हैं, माता पिता दोस्तों से बात कर सकते हैं, ऐसे लोगों से बात कर सकते हैं जिनको बात करके, जिनसे बात करके आपको पॉजिटिव फीलिंग आती है। आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे आपको अच्छा फील होता हो। आप कोई कॉमेडी वीडियो देख सकते हैं, कोई मूवी देख सकते हैं अगर वो आपके टाइम टेबल में एडजस्ट हो पा रहा है तो। या फिर आप सोशल मीडिया स्क्रॉल करते हैं, कुछ ऐसे लोगों के बारे में सोचते हैं जिन्होंने आपके माइंड को डिस्ट्रेसिंग बनाया हो, या फिर आप ओवर थिंकिंग करते हैं। तो अगर आप कुछ ऐसा कर रहे हैं तो ये आपके फ्यूचर को बर्बाद कर रहा है, ये आपको नुकसान पहुंचा रहा है। आपको इसे एक्नॉलेज करना होगा कि आपके टाइम टेबल के डोमेन के बाहर जो समय है उसे पॉजिटिवली इस्तेमाल किया जाए। इसीलिए कहा जाता है कि यूपीएससी की प्रिपरेशन के दौरान आप एक हॉबी डेवलप करिए। वो हॉबी कुछ भी हो सकती है, खाना पकाना, गाना गाना, गिटार बजाना, किताबें पढ़ना जो कि नॉवेल हो सकती हैं, स्टोरी बुक्स हो सकती हैं, अकेले में टहलना, खुद से बात करना, हॉबी कुछ भी हो सकती है, लेकिन कम से कम कुछ तो ऐसा अपने लिए ज़रूर डेवलप करके रखिए जो आप खाली समय में कर सकें, जिससे आपको पॉजिटिव फीलिंग आए और आप स्ट्रांग बन पाएं। चौथी बात, फेक जस्टिफिकेशन। हम अपनी तैयारी में कई बार ऐसा करते हैं कि चीज़ों को जस्टिफाई करने लग जाते हैं। जस्टिफिकेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि जस्टिफिकेशन आपको मेंटल स्ट्रेस से बचाता है। अगर आप किसी चीज को लेकर, मतलब हर एक बात को लेकर अगर आप गिल्टी फील करने लग जाएंगे तब तो सर्वाइव करना ही मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जस्टिफिकेशन वैलिड होना चाहिए। अगर कोई काम ऐसा है जिसमें आपकी गलती नहीं है तो आप उसे जस्टिफाई कर लीजिए, इससे आप उस गिल्ट से बच जाते हैं। सो जस्टिफिकेशन इज इंपॉर्टेंट, लेकिन हर बात पर नहीं, हर चीज पर नहीं। एक समय ऐसा आता है जब आप गलत चीजों पर खुद को जस्टिफाई करना शुरू कर देते हैं। पढ़ाई नहीं हो पाई क्योंकि आज मन नहीं कर रहा था, आज सिर में शायद थोड़ा हल्का दर्द था इसलिए मैं तैयारी या पढ़ाई नहीं कर पाया, आज लाइब्रेरी नहीं जाते हैं, आज का टारगेट ब्रीच भी हो गया तो क्या हो गया, आगे मैं इसे कंप्लीट कर लूंगा या फिर कर लूंगी। धीमे धीमे एक ऐसा समय आ जाता है कि आप जस्टिफिकेशन देना शुरू कर ज-, अ, करने लग जाते हैं लगभग हर चीज पर। फिर ये होता है कि आपका एग्जाम नहीं निकला तो पेपर टफ था इसलिए नहीं निकला। जब आप फेक जस्टिफिकेशन शुरू कर देते हैं तो इवैल्यूएशन की पॉसिबिलिटी खत्म हो जाती है, क्योंकि तब आप अपनी गलतियां क्रॉस कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। जस्टिफिकेशन जरूरी है लेकिन हर चीज में नहीं, क्योंकि जितना जरूरी जस्टिफिकेशन है उतना ही जरूरी इवैल्यूएशन है। जस्टिफिकेशन शुरू हुआ फेक टर्म्स पर तो इवैल्यूएशन खत्म हो गया, और एक बार आपने खुद को इवैल्यूएट करना बंद किया तो खेल वैसे ही खत्म हो जाएगा, फिर तो तैयारी हो चुकी। नाउ पांचवां point, focus on others. UPSC की प्रिपरेशन के दौरान हम ज्यादातर बाकी लोगों पर फोकस कर रहे होते हैं, कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कर रहा है और कौन क्या पढ़ रहा है। कई बार ये फैक्टर्स आपको डिफाइन करने लग जाते हैं कि आप क्या कहेंगे, आप क्या सोचेंगे और आप क्या पढ़ेंगे। नहीं, ये वो समय है जब आपको खुद पे कॉन्सेंट्रेट करना होगा, खुद पर फोकस करना होगा। अगर आपने बाकियों पर फोकस करना शुरू किया तो यूपीएससी की प्रिपरेशन के लिए समय बहुत कम है, क्योंकि फिर आप अपना समय बर्बाद करने वाले हैं और ये अल्टीमेटली आपकी प्रिपरेशन को बर्बाद कर देगा, आपके फ्यूचर को बर्बाद कर देगा। तो यहां पर हमने पांच ऐसी की बातों के बारे में चर्चा की जो आपके फ्यूचर को बर्बाद कर रहा है। बस आपको उस पर ध्यान देने की जरूरत है, उसे एक्नॉलेज करना है और सही कर लेना है। सो, उम्मीद करते हैं कि आप इन पांच बातों पर ध्यान देंगे, इससे आपकी प्रिपरेशन और बढ़िया होगी, स्ट्रीमलाइंड होगी और आप पॉजिटिव तरीके से ना केवल एक स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन करेंगे बल्कि इस बार का एग्जाम क्रैक भी करेंगे। Thank you very much for this session.